हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम कौशल कुमार है, मैं एक Physical Education टीचर हूँ और आज मैं आपको यहाँ पर पढ़ाने वाला हूँ Harward step test। ये Harward step test cardiovascular fitness test के अंतर्गत आता है। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले आपको ये समझना ज़रूरी है कि आखिर cardiovascular test है क्या। देखिए, वर्ड को पकड़िए, कार्डियो प्लस वस्कुलर। कार्डियो मतलब हृदय से संबंधित और वस्कुलर मतलब ब्लड वेसल से संबंधित। तो cardiovascular का मतलब हो गया कि हृदय, हार्ट और जो वेसल्स हैं, ब्लड वेसल्स हैं, उनसे संबंधित जो भी टेस्ट है वो cardiovascular fitness test के अंतर्गत आएगा। अब इसको ऐसे समझते हैं, इसके अंतर्गत हम जो स्टडी करने वाले हैं, हार्ट और लंग्स, इन दोनों की एबिलिटी को चेक करना है। यानी जो हार्ट है और लंग्स है, इन दोनों के द्वारा ब्लड वेसल्स के माध्यम से ऑक्सीजन रिच ब्लड हमारा जो वर्किंग मसल टिश्यूज है, जो मांसपेशी हमारे शरीर की काम कर रहे हैं, जो ऊतक काम कर रहे हैं, उन तक पहुंचाया जाता है। जो cardiovascular fitness test है, इसके माध्यम से हम हार्ट की और लंग्स की ऑक्सीजन रिच ब्लड सप्लाई करने की एबिलिटी को चेक करते हैं, जो मसल्स तक पहुंचाया जाता है, और मसल्स की भी एबिलिटी को चेक किया जाता है, जो उस ऑक्सीजन का उपयोग करके एनर्जी को प्रोड्यूस करती है। तो ये हमारा cardiovascular fitness test के अंतर्गत आता है। अब इसी के अंतर्गत आपका Harward step test आता है। अब Harward step test को समझ लेते हैं। देखिए, Harward step test जो है ये cardiovascular fitness test है। इसको aerobic fitness test के रूप में भी जाना जाता है। ये जो टेस्ट है ये ब्रोहा एंड उसके दूसरे साथियों के द्वारा 1943 में, 1943 में डेवलप किया गया था। इस टेस्ट में स्टेप्स करने के बाद में उस व्यक्ति की रिकवरी रेट चेक की जाती है, यानी उसकी हार्ट बीट सब कैसी है, और इसके अनुपात में ये पता लगाया जाता है कि उसकी cardiovascular fitness कैसी होगी। ओके, अब इसको करने का तरीका समझ लेते हैं। इसके लिए हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए और किस तरीके से किया जाएगा, तो एक बार इसे समझ लेते हैं। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमें इस टेस्ट के लिए कौन-कौन से इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, यानी इक्विपमेंट रिक्वायर्ड। तो एक तो चाहिए आपको जिम बेंच। अगर जिम बेंच नहीं है तो आप सीढ़ी का प्रयोग कर सकते हैं। तो उसकी जो ऊंचाई होगी वो होगी आपकी लड़कों के लिए 20 इंच और लड़कियों के लिए 16 इंच। दूसरा, आपको एक स्टॉप वॉच चाहिए और तीसरा आपको एक कंडेंस टेप चाहिए। ये तीन चीज़ें आपको चाहिए। अब इसको करने का प्रोसीजर समझ लेते हैं। प्रोसीजर ये है कि जो व्यक्ति टेस्ट दे रहा है उसको उस बेंच के पास खड़ा हो जाना है।
अब जैसे ही टेस्ट लेने वाला व्यक्ति, टीचर, प्रशिक्षक उसको गो बोलेगा तो उसे अपना टेस्ट शुरू कर देना है। उसको एक मिनट में कंटिन्यूसली स्टेप्स करने हैं। उसको हर बार बेंच के ऊपर खड़ा होना है दोनों पैरों से और हर बार उसे नीचे उतर के खड़ा होना है। तो जितने भी वो स्टेप्स कर पाता है एक मिनट के अंतर्गत वो करेगा। उसके बाद उसकी हार्ट रेट को चेक किया जाएगा तीस सेकंड के लिए कि उसकी हार्ट रेट कितनी है। उसके बाद फिर से उसको यही प्रक्रिया दोहराने के लिए कहा जाएगा, वो फिर से करेगा एक मिनट। एक मिनट बाद फिर से उसकी थर्टी सेकेंड उसकी हार्ट रेट चेक की जाएगी। इसके बाद एक बार फिर से यही प्रक्रिया दोहराई जाएगी, यानी एक मिनट उसे स्टेप अप डाउन करना है और फिर थर्टी सेकेंड उसका हार्ट बीट काउंट करना है। तो इस प्रकार से यह स्टेप्स उसने तीन बार किए। यहाँ पर दो तीन चीज़ें ध्यान रखने वाली हैं कि मिनिमम स्टेप्स एक मिनट में थर्टी टाइम्स होना चाहिए, यानी कि वह एक सेकंड में ऊपर खड़ा होगा और एक सेकंड में नीचे उतरेगा। दूसरी बात ध्यान रखने वाली ये है कि जब वह टेस्ट शुरू करेगा तो जिस लेग से वो शुरू करेगा, मान लीजिए अगर वो राइट लेग से शुरू कर रहा है तो राइट लेग से ही स्टैंड अप होगा ऊपर की तरफ और राइट लेग से नीचे आएगा और तीनों बार राइट लेग से ही स्टार्टिंग उसे करनी होगी। तीसरी बात यहाँ पर यह है कि जब टेस्ट शुरू होगा फर्स्ट टर्न, तो उसी टाइम पर स्टॉप वॉच को ऑन करके छोड़ दिया जाएगा और जब तक टेस्ट ओवर होगा तब तक वह कंटिन्यूसली चलती रहेगी। यहाँ पर एक बात और ध्यान रखने वाली है कि जब भी स्टूडेंट बेंच के ऊपर खड़ा होगा तो एकदम सीधा खड़ा होगा और जब भी वह बेंच से नीचे स्टेप करेगा तो भी एकदम सीधा खड़ा होगा। अब इस Harward step test की स्कोर की गणना कैसे की जाएगी, यानी कैलकुलेशन ऑफ द स्कोर कैसे किया जाएगा, उसे समझ लेते हैं। तो इसको हम एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे और उसमें क्या फॉर्मूला हमें अप्लाई करना है वो भी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले फिटनेस इंडेक्स स्कोर को कैलकुलेट करने का फॉर्मूला जान लेते हैं। फॉर्मूला है आपका hundred multiply test duration in seconds divided by two multiply sum of heart beats in recovery period. अब इसको ऐसे समझ लेते हैं एक एग्जाम्पल के माध्यम से। फॉर्मूला आपके सामने लिखा हुआ है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि वह टेस्ट का जो टोटल ड्यूरेशन है वो 300 सेकेंड्स का है। अब उसमें हार्ट बीट कैसे चेक करनी है? एक मिनट का हमने टेस्ट लिया, एक मिनट बाद हमने एक से डेढ़ मिनट के बीच में 30 सेकेंड हमने उसकी हार्ट बीट चेक की। तो फर्स्ट टाइम जब हमने उसकी हार्ट बीट चेक की तो उस टाइम उसका हार्ट बीट्स थी 90। फिर से हमने उसको बोला कि फिर से आप स्टेप्स अप एंड डाउन कीजिए, फिर से वह उसने स्टेप्स अप एंड डाउन किए। तो दूसरी बार उसका जब दो मिनट कंप्लीट हो गया, एक मिनट पहला हो गया और दूसरी मिनट ये हो गई, तो दो मिनट बाद हमने दो मिनट्स के बाद उसको बिठा करके थर्टी सेकेंड का फिर से हमने चेक किया उसका हार्ट बीट कितना है।
दूसरी बार मान लीजिए उसका 80 है हार्ट बीट, फिर से हमने बोला फिर से उसको स्टेप्स अप डाउन कीजिए, फिर उसने स्टेप अप एंड डाउन किया, बेंच पर खड़ा हुआ और नीचे उतरा। तो फिर से हमने उसको बिठा करके उसका हार्ट बीट चेक किया, तो इस बार मान लीजिए उसका 70 आया। तो तीनों बार का स्कोर हम जोड़ लेंगे। तीनों बार का स्कोर मान लीजिए 90 plus 80 plus 70 is equal to 240 हो गया। और फॉर्मूला क्या है आपके सामने, देखिए फॉर्मूले में इसको फिट करते हैं तो 100 टोटल ड्यूरेशन कितनी थी, 300 सेकेंड्स, यानी जो भी पूरा टाइम हमें लगा टेस्ट में वो 300 सेकेंड्स का था। अब डिवाइडेड बाई कर दिया इसको 2 मल्टीप्लाई 240, इसको जो हम कैलकुलेट करेंगे तो ये निकल के आएगा 62.5। अब इसको हम कैसे जानेंगे कि किसका जो फिटनेस इंडेक्स स्कोर है वो अच्छा है या किसका ख़राब है, तो इसके लिए इस चार्ट को आप देख लीजिए।
इस चार्ट के अकॉर्डिंग अगर मेल का ये इंडेक्स 90 से ज़्यादा है तो वो एक्सीलेंट में काउंट किया जाएगा और फीमेल के लिए अगर 86 से ज़्यादा है तो वो एक्सीलेंट में काउंट किया जाएगा। इसी प्रकार से 80 से 90 के बीच में मेल्स के लिए गुड और फीमेल के लिए 76 से और 85.9 के बीच में गुड या अबव एवरेज माना जाएगा। इसी प्रकार से आप इस चार्ट को देख सकते हैं। इसमें अगर मेल का 55 से नीचे है और फीमेल का 50 से नीचे है तो वह पुअर की कंडीशन में माना जाएगा।
अब इस टेस्ट के लाभ और हानि जान लेते हैं, यानी जो एडवांटेजेस हैं वो क्या हैं। देखिए यह जो टेस्ट है बहुत ही मिनिमम कॉस्ट पर करवाया जा सकता है, ज़्यादा खर्चा नहीं करना है इसमें। इसके लिए कोई ज़्यादा इक्विपमेंट्स की भी हमें आवश्यकता नहीं पड़ रही है, बहुत कम। मान लीजिए जैसे आपका एक बेंच हो गया, आपका स्टॉप वॉच हो गया और एक कंडेंस टेप हो गया। और तीसरी बात यह है कि इसका सेटअप करना और इसको करवाना बहुत ही आसान है, सिंपल है, आसानी से इसको करवाया जा सकता है। अब इसका डिसएडवांटेज जान लेते हैं। डिसएडवांटेज ये है कि हर व्यक्ति की शारीरिक बनावट अलग-अलग होती है, उसकी विशेषताएं अलग-अलग होती हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति ज़्यादा लंबा है, कोई ज़्यादा छोटा है, कोई ज़्यादा वजन का है, कोई कम वजन का है, हल्का है, तो उन सब के हिसाब से अगर देखा जाए तो जो बेंच है उसकी ऊंचाई तो सेम ही रहनी है। तो इसके अकॉर्डिंग जो लंबे हैं उनके लिए आसान हो जाएगा, जो छोटे हैं उनके लिए थोड़ा सा टफ होगा, जो ओवरवेट वाले हैं जिनका वजन ज़्यादा उनके लिए थोड़ा सा कठिन होगा, और जो कम वेट वाले हैं उनके लिए थोड़ा सा आसान होगा। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो ये इम्प्लीमेंटेशन जो किया जा रहा है ये इक्वली नहीं हो पाता है सभी के लिए, ये इसका डिसएडवांटेज में काउंट किया जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये था आपका Harward step test. आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। Cardiovascular fitness के अंतर्गत इसको हम रखते हैं, यानी एरोबिक टेस्ट भी इसे हम बोलते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम ऐसी ही बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आपको देने वाले हैं आगे भी,
और जल्दी ही मैं आपको सभी चैप्टर्स की MCQs की वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। कुछ क्वेश्चंस आए थे, क्वेरीज आई थी कि सर आप सारे चैप्टर्स की एमसीक्यू की वीडियो हमें प्रोवाइड कराइए, तो मैं जल्दी ही आपको प्रोवाइड करूंगा, जिससे कि आपके एग्जाम्स में आप अच्छा मार्क्स ऑब्टेन कर सकें। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आएँ तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको और भी न्यू वीडियोस मिलती रहेंगी, और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर ज़रूर करें। और दूसरी बात यह है कि आप प्लेलिस्ट जा कर के ज़रूर चेक करें, वहाँ पर आपको डिटेल वीडियो मिलेंगी और MCQs की वीडियो, सारा कुछ आपको मटेरियल यहाँ तक मिलेगा। तो best of luck for your exams, और मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching and take care.